दिन है दिग्गजों का और साख दाव पर लगी हुई है उनकी। उनमें सीपीएम के उम्मीदवार हैं मोहम्मद सलीम भी। वो रायगंज से चुनाव लड़ रहे हैं, उनसे बात की हमारे सहयोगी इंद्रजीत कुंडू ने।
पश्चिम बंगाल के बयालीस सीटों में से रायगंज की जो लड़ाई होने वाली है, चौतरफा लड़ाई जिसे कहा जा रहा है, उसमें सबसे इंटरेस्टिंग फाइट इस वक्त है। हमारे साथ है वेटरन सीपीआईएम के सांसद पॉलिट ब्यूरो मेंबर मोहम्मद सलीम, जो इस वक्त काफ़ी चैलेंज के बीच में है, क्योंकि एक तरफ है कांग्रेस से दीपा दासमुंशी, उस दूसरे तरफ से तृणमूल कांग्रेस और बीजेपी की उम्मीदवार है। चौतरफा फाइट है, किस तरह से आप देखते हैं इसको?
नहीं, चुनौती किसी पार्टी से या किसी कैंडिडेट से नहीं है। चुनौती है पैसे से, और दूसरी तरफ है मसल पावर, गुण से, और तीसरा है सांप्रदायिकता से। और हम तीनों इस चुनौती को निपटने के लिए अपना एक तरीका अपनाए हैं, वामपंथी जैसे करते हैं कि कम खर्चे में जनता को लेकर किस तरह से चुनाव किया जाए, और ख़ास करके नौजवानों को, महिलाओं को। और आपने देखा है एक तरफ जब मीडिया चौतरफा छतरफा करता जा रहा है, यहाँ तो रायगंज में आप अगर घूमेंगे देखेंगे एक तरफा है मामला।
लेकिन कहा जा रहा है कि बीजेपी की ओर से एक हवा क्रिएट की गई है, एक पोलराइजेशन भी हुआ है, तो उसका कितना बड़ा इंपैक्ट यहाँ पे होने वाला है इस चुनाव में?
पोलराइजेशन करने की कोशिश की गई, दाढ़ी भीट के घटना को लेकर के हिंदू मुसलमान उर्दू बंगला के नाम पर दंगा फसाद कराने की कोशिश की गई थी बीजेपी और आरएसएस की तरफ से, चूँकि ये मुहर्रम और पूजा का समय था, लेकिन वही हवा को हमने उल्टा तरफ घेरा, क्योंकि गांव के लोग नहीं चाह रहे थे, इस्लामपुर के लोग नहीं चाह रहे थे कि यहाँ पे फसाद हो, और बीजेपी का वो हवा पंक्चर हो गया। अगर वो आग जलता फसाद का तो उसी आग से बीजेपी अपना रोटी सेकना चाह रहा था चुनाव का, लेकिन चूँकि हमने आग जलने दिए नहीं और राज्य सरकार फेल किए थे, वो इस या तो उस साजिश को समझ नहीं पाए थे या साजिश समझने से भी जो उनके जो लोग हैं उनका क्राइसिस अंडरस्टैंडिंग होगा, तो इसलिए हम जनता को लेकर के दोनों के बीच में थे। वो जब नफरत का दीवार पैदा कर रहे थे, हम उस दीवार की तोड़ करके उसकी ईंट को लेकर के लोगों के अंदर मोहब्बत का पुल बना।
फिलहाल यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, दूसरे चरण पर लगातार।